हाय गुड इवनिंग सत श्री अकाल आदाब, नमस्कार, वनक्कम। कैसे आप लोग? मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और वो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल मैं एक टीवी पे एक इंटरव्यू देख रहा था डॉक्टर गुलेरिया का, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जहाँ पे बताया जा रहा था कि स्टीरॉयड को पाँच से सातवें दिन के बीच में स्टार्ट करना चाहिए, यानी कोरोना होने के तुरंत बाद शुरू नहीं करना चाहिए, स्टीरॉयड पाँच से सात दिन पे देना चाहिए, ऐसा डॉक्टर गुलेरिया का मैं कॉन्फ्रेंस में देख रहा था। और ये प्रोटोकॉल भी है, कुछ ऐसी रिकमेंडेशन भी हैं स्टीरॉयड की कि पाँच से सातवें दिन पे शुरू करना चाहिए। लेकिन मैंने कल भी आपको बताया था कि मैं क्लिनिकल जजमेंट पे देता हूँ, ना कि पाँच दिन को काउंट करके सात दिन को काउंट करके बताता हूँ क्यों, और उसका प्रमाण ये है सामने। आ, एक नया वेरिएंट मिला है आंध्रा में, म्यूटेशन हुआ है वायरस का, और एक नया वेरिएंट मिला है जो पिछले कुछ हफ्तों से देखा जा रहा था कि मोर्टेलिटी रेट बढ़ गया था और बहुत ज़्यादा जल्दी बहुत पीक आ रहा था, बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे थे। तो एक नया वेरिएंट मिला है जिसको बोलते हैं एन फोर फोर के, यानी Andhra Pradesh variant, A P variant. इसमें खास बात क्या है इस वायरस में, ये वायरस इसलिए बहुत खतरनाक है, ये जो नया म्यूटेशन हुआ है, नया जो रूप बदला है वायरस ने, कि ये सिर्फ वैसे जो हम बोलते हैं कि साइटोकाइन स्ट्रोम, यानी कि जो बॉडी में इसके खतरनाक जो स्थिति में आ जाती है, तो ये सेकंड हफ्ते में होता है, ये मान के चलते हैं हम लोग, इसीलिए बोला जाता है पाँच से सातवें दिन पे आप स्टीरॉयड शुरू करिएगा। लेकिन ये वायरस जो है ये तीन से चार हफ्ते में ही सीवियर हाइपोक्सिया कर देता है, यानी कि तीसरे चौथे दिन पे ही ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और पेशेंट की डेथ होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। ये भी पाया गया कि ये जिनकी इम्यूनिटी अच्छी है, यंगर पेशेंट हैं, उनमें भी ये हो रहा है। दवाइयाँ काम करेंगी नहीं करेंगी ये भी नहीं पता, और इंक्यूबेशन पीरियड बहुत शॉर्ट है, यानी कि तीन से चार हफ्ते में ही अपना काम कर देता है। अब आप कहते हैं पाँच से सात दिन पे स्टीरॉयड दीजिए, बताइए, मैंने बोला था कि आपको क्लिनिकल जजमेंट करना पड़ेगा पेशेंट का, आप ये मान के नहीं चल सकते पाँच और पहली बात तो सबसे बड़ी बात प्रॉब्लम यही है कि पाँच और सात दिन को काउंट कैसे करें। जब तक पेशेंट हमारे पास आता है तीन चार दिन तो उसको वैसे ही हो चुके होते हैं। क्यों बताया आप सबको, ज़्यादातर केसेस में टेस्ट कराते कराते तीन चार दिन तो वैसे ही हो चुके होते हैं उसको, उसको दो तीन दिन तो पता ही नहीं चलता, हवा में ही रहता है वो बेचारा। हम लोगों को ही नहीं पता, मुझे जब हुआ तो मुझे ही नहीं दो तीन दिन पता चला था कि मुझे हो चुका है। और दो दिन पहले से तो ये भी आप मानते हैं कि दो दिन पहले से चौदह दिन बाद तक फैलता ही है। लेकिन चलो एनीवेज मैं इस वायरस के बारे में बात करूंगा। और ये वायरस कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना में भी मिला है। इस करके काफ़ी प्रदेशों ने अपने बॉर्डर सील सील कर दिए आंध्र प्रदेश के साथ। और लेकिन हालांकि कुछ साइंटिस्टों का ये कहना है कि ज़्यादा घबराने की बात नहीं है, ये नया वेरिएंट अब ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे, उसकी जगह दूसरे नए वेरिएंट आ जाएँगे B one one seven, B one six one seven, जो कि पहले से मौजूद है। तो ये बताया जा रहा है कि बहुत डरिए मत, तो ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा, ऐसा माना जा रहा है, कह रहे हैं। लेकिन इस वायरस में सबसे बड़ी बात, मुसीबत यह है कि पंद्रह गुना ज़्यादा खतरनाक है, पंद्रह गुना ज़्यादा जल्दी फैलता है और री इन्फेक्शन होने के चांसेस भी हैं इस नए वेरिएंट में जो आंध्र प्रदेश में पाया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं स्टीराइड क्यों पहले दूसरे दिन से शुरू कर देता हूँ ज़्यादातर केसेस में जो सिम्टोमेटिक होते हैं। रीज़न ये है कि इतने सारे म्यूटेशन वायरस में हुए हैं कि हमें कुछ नहीं पता कि हमारा जो पेशेंट है वो आने वाले तीन चार दिन में कैसा उसका रूप होगा, क्योंकि हमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि पेशेंट को यही नहीं पता होता कि उसका कौन सा दिन है, कैसे पता लगाएं। मेरा ये मानना है कि मैं उसको <laughs> पाँच दिन में से दो तो पहले ही मान लेता हूँ, मैं तीसरे दिन को ही पाँचवां दिन मान लेता हूँ, तभी शायद सक्सेसफुल ट्रीटमेंट मेरा रहा है अभी तक, क्योंकि मैं थोड़ा सा पहले ही सोचता हूँ कि ये पाँचवा दिन जो है मैं तीसरे दिन को ही पाँचवा मान लेता हूँ। यानी कि जैसे औरतें अपनी उम्र <laughs> अगर चालीस बताएं तो पचास मान लेना चाहिए, है ना, पैंतालीस बताएं तो पचपन मान लेना चाहिए। मजाक की बात है, सारे लोग नहीं बोलती हैं, सब लेडीज़ ऐसा नहीं बोलती, लेकिन मजाक कर रहा हूँ यार, मजाक भी करते रहना चाहिए। इसी तरह से मैं पाँचवें दिन, तीसरे दिन को ही पाँचवें दिन मान लेता हूँ, क्योंकि हमें ज़्यादातर समय पता ही नहीं चलता हमारा कौन सा दिन है। अगर मैं ये मान के दूं कि पाँच से सात दिन के बीच में स्टीराइड देना है, पेशेंट की ऑक्सीजन भले ही उसके तीसरे दिन पे लो हो जाए, तो क्या करूं मैं, वेट करता रहूं, मैं वेट करता रहूं उसके पाँचवें दिन की? अगर उसको पेशेंट मेरे पे तीन दिन बाद सीवियर हाइपोक्सिया में आ रहा है, नहीं, मुझे पेशेंट को देख के इलाज करना है। और आज ही मेरे पास डॉक्टर अभिनंदन ने के जी एम सी से फ़ोन किया था सेम चीज़ के लिए, जो एक जूनियर मेरे से काफ़ी जूनियर हैं, हालांकि मेरे कॉलेज के हैं के जी एम सी के, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया, बोला कि सर मैंने टीवी पे देखा, वहाँ तो लिखा था पाँच से सात दिन में देना स्टेरॉयड, मेरी माँ का तो तीसरे चौथे दिन पे ही ऑक्सीजन कम हो गई तो हमने दे दिया, तो क्या गलत किया? तो मैंने कहा बिल्कुल नहीं गलत किया, आपने बिल्कुल ठीक किया, क्योंकि पेशेंट के क्लिनिकल जजमेंट के आधार पर देना है, क्योंकि हम ये काउंट कर, पहली चीज़ तो काउंट करना ही मुश्किल है कि पाँचवा दिन है, छठा दिन है, सातवां दिन है, ये आसान नहीं होता। Clinical judgement is always better than this fix protocols. ये जो फिक्स प्रोटोकॉल्स होते हैं उनसे ज़्यादा अच्छा है आपका क्लिनिकल सेंस, क्लिनिकल जजमेंट। ये आपको डिसाइड करना है। पेशेंट की ऑक्सीजन अगर तीसरे दिन कम हो रही है, आपको तब भी तब भी स्टेरॉइड देना है। मैं फिर बोलता हूँ, ऑक्सीजन 95 परसेंट पे आ जाए भाई स्टेरॉइड शुरू कर दो। <laughs> पल्स ऑक्सीमीटर का भी क्या पता, एक परसेंट तो इधर उधर वैसे वेरिएशन हो जाता है। तो थोड़ा सा मैं सेफर साइड में चलता हूँ, बस इतना ही है। मैं थोड़ा सेफ होके चलता हूँ, सीधी सी बात है भाई, थोड़ा सा सेफर रहना ही पड़ता है। ना तो आप किसी टेस्टों पर विश्वास करते कर सकते हो, ना पल्स ऑक्सीमीटर पर ज़्यादा विश्वास कर सकते हो, ना इस बात पर विश्वास कर सकते हो कि उसका दिन कौन सा है। अब ये प्रेगनेंसी तो है नहीं जहाँ मैं पूछूं भाई छठा महीना चल रहा है, सातवां महीना चल रहा है, आठवां महीना, जहाँ पेशेंट को पता हो, वहाँ पे भी कई बार नहीं पता होता। लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये बोल देने से कि पाँचवें सातवें दिन पे देना है, मैं इस बात पे मानता हूँ, लेकिन पाँचवां सातवां दिन कैसे काउंट करें, ये मुसीबत है। दूसरा, क्लिनिकल जजमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर तीसरे चौथे दिन पे भी ऑक्सीजन कम हो रही है तो अभी आपको स्टेरॉइड देना ही है, भले ही वो तीसरा दिन हो, भले ही वो दूसरा दिन हो, क्योंकि ये जो नए वायरस का म्यूटेशन हुआ है, इसने यही बताया कि भाई मेरा कुछ नहीं पता, मैं महाकाल बन के आया हूँ और सबको लेके जाऊँगा। ये ये वायरस बोल रहा है। हम इसको ऐसा करने नहीं देंगे, क्योंकि हमें विश्वास है कि ये वायरस जल्दी चला जाएगा। जितना जल्दी म्यूटेशन होता है उतना जल्दी गायब भी हो जाते हैं ये लोग। तो ये राक्षस को मार के भगाना है और कुछ करके दिखाना है। चलो देख, थैंक यू वेरी मच. और कैसा लगा ये टॉपिक? अगर अच्छा लगा आप भी मुझे नए नए सुझाव दीजिएगा, नए नए टॉपिक दीजिएगा तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। और ये मेरी बेटी ने मुझे टॉपिक दिया था बनाने के लिए, थैंक यू. कोई तो काम है मेरे। <laughs> Thank you.